वेल्कम अगेंट स्टूडेंट्स और आज की इस वीडियो में हम करेंगे चेप्टर टू फोर क्लास ट्विंथ एंड चेप्टर का नाम क्या है आमल शार्क एवम लवन और जो चेप्टर फोर्स्ट है रासानी कभीक्रिय एवम समी करन चेप्टर हम कम्प्लीट कर चुके हैं उसके ब्लीव बॉक्स कोश्चन्स हैं उनको भी डिस्क्स कर चुके हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहाँ पर विजिट कीजिए और चेप्टर वन को आप कम्प्लीट रीड कर सकते हो complete समझ सकते हो so आमल शारक और लवन के बारे में आपने previous classes में भी पढ़ा हुआ है काफी अच्छे से आप इनके बारे में जानते हो so इस chapter में हम कुछ और इनकी प्रकृति जो है इनकी रासाइनिक जो अभी क्रियाई हैं उनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे और इस chapter को हम NCRT बुक से जो है इसको कवर करेंगे आप सबको पता है कि जो class strength है उसमें जो NCRT बुक है उसका read करना आपके लिए must है और जो paper है वो आपका NCRT बुक से ही कवर होता है so now let's start आपने पिछली कक्षाओं में अधिन किया होगा कि भोजन का खटा एमम कड़वा स्वाद भोजन में विद्दमान करमश्य आमल एमम शारक के कारण होता है यह प्रिविस classes में पढ़ चुके हो कि आमल का स्वाद कैसा होता है आमल स्वाद में खटे होती है और जो शारक है वो स्वाद में कड़वे होती है यदि आपके परिवार का कोई सदश्य अतिदिक भोजन करने के कारण आमलता से पीडित है तो आप कौन सा उप्चार सुझाएंगी तो आमलता है तो यानि आमल को हमें क्या करना है उदासीन करना है तो आपने पढ़ा हुआ है कि आमल को अगर उदासीन करना है तो उसको ये साथ हम किसके अभिक्रिया करा दे अगर शारक अगर हम उसके साथ मिला दे तो आमल जो है उसका प्रभाव खतम हो जाएगा ठिक है? यानि आमल और शारक की अभीक्रिया से जो बनता है वो क्या बनता है लवन बनता है और लवन क्या है एक तरह से ये उदाशीन हो जाता है ठिक तो यहाँ पर यही होगा कि आमल अगर जादा है तो उसके साथ हम कुछ ऐसा लेंगे ताकि जो की उसके प्रभाव को खतम तो यहाँ पर नीम्बु में भी क्या है अम्ल है सिर्का भी अम्ल है, यहाँ पर बेकिंग सोडे का विल्यन हम ले सकते हैं उपचार बताते समये आप किस गुर्ण धर्म का ध्यान रखेंगे आप चानते हैं कि आमल एम शार्क एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं आपने अवश्य ही इसी जानकारी का उपियोग किया होगा याद कीजिए कि कैसे हमने बिना स्वाव चखे ही खटे हम कड़वे पदार्थों की जाज की थी तो देखिए जितने भी आमल या शार्क हैं उनको हम चख कर वो क्या है कि खटा है या कड़वा है चखने से हम हर एक आमल या शार्क की पहचान नहीं कर सकती क्योंकि आमल और शार्क जो है वो बहुत ही खतरनाक भी हो सकती है सारे आमल जो है ना वो खाने योग्य हैं और ना ही सारे जो शार्क हैं वो खाने योग्य हैं इसलिए हर एक को चक कर बताना पॉसिबल नहीं है इसलिए उसके लिए हम कुछ पदार्थों का प्रियोग करते हैं जिनको हम अभी आगे पढ़ेंगे हम सूचक कहते हैं आपने previous classes में पढ़ा भी हुआ है कि litmus paper होता है, litmus paper की help से हम बता पाते हैं कि कोई भी पदार्थ वो aml है या शार्क है, आप जानते हैं कि aml का स्वात कैसा होता है, खटा और ये क्या करते हैं, ये नीले litmus पत्र को लाल कर देते हैं, आप यहाँ पर एक trick यूज कर सकते हो, अनिल, तो अ से क्या हो है, आपर aml क्या करेंगे, aml जो है वो नीले को लाल कर देते हैं, तो यहाँ पर जब कि शार्क जो है, उनका स्वात कैसा होता है, कड़वा होता है, और ये क्या करेंगे, आप aml जो है वो नीले को लाल करते हैं, तो शार्क क्या करेंगे, शार्क ला को नीला करते हैं और जो शार्क है वो लाल लिटमस पत्र को नीला करते हैं लिटमस जो है वो क्या है एक प्राकरतिक सूचक है तो यहां पर जो वर्ड आया है आपर सूचक तो सूचक क्या है यानि सूचक वो होगा जो सूचना प्रदान करेगा सूचना किस बारे में कि कोई पदार्त वो आम्ल है या शार्क है tak A अपने कभी ध्यान दिया किा श्वेट कपड़े पर लगी सबजी के दागपर जब शार्किय प्रकर्ती यहां पर क्या है यह प्राकर्टिक सूचक है आप लोर शार्क की जाच के लिए आप संसलेशित सूचक जैसे मैथिल औरेंज एम फिनाफ्थलीन का प्यूपियोग कर सकते हो तो अब यहाँ पर देखिए जो हमारे सूचक है, सूचक को हम तीन प्रकार से पढ़ते हैं ठीक है, पहली प्रकार क्या है उसकी प्राकर्तिक, ठीक है प्राकर्तिक सूचक कौन से होंगे, जो हमें प्रकर्ति से मिलते हैं और दूसरा होगा मानव, निर्मित या आप कह सकते हो संसलेशित, मानव निर्मित यानि जो हमने लैब में तयार किये हैं संसलेशित हैं, वो क्या कहलाएंगे, मानो, निर्मित, और तीसरा जो होगा, वो होगा गंदिये सूचक, यानि ऐसे सूचक जिनकी गंद बदल जाती है, या तो शार्क ये माध्यम में, या आमली ये माध्यम में, जिनकी गंद जो है परिवर्तित हो जाती है, उनको हम गंदि उनको भी हम प्राकर्टिक सुचक की तरह प्रियोग एं कर सकते हैं. मानव निर्मित में आप मैथिल ओरंज और फिस् Bravo में हैं meth heat orange और फिस यारेंच और फिस्म कांशय सलिईर इस प्राइस्य स्थिर्ड के दिशारंज़हों के अधिय करें गयं हमें जानकारी प्राप्त होगी कि आमल और शारक कैसे एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं साथ ही दैनिक जीवन में पाई जाने वाली तता उपयोग में आने वाली बहुत सी रोचक वस्तुओं के बारे में भी हम अध्यन करेंगे लिटमस विलियन बैंगनी रंका रंजक होता है ठीक है लिटमस विलियन उसे लिटमस पेपर भी तयार किये जाते हैं और वो विलियन की फॉर्म में भी होता है वो कैसे रंका है वो बैंगनी रंका होता है जो थैलो फायटा समू यानि आपने 9th क्लास में पढ़ा हुआ है कि जो सरलतम पौदे हैं उनको थेलो फायटा ग्रुप में रखा जाता है जिसमें लीचेन यानि लाइकें जो काई जैसे जो पौदे हैं वो इसमें थेलो फायटा समू में रखे जाते हैं उनसे ये लिटमस विलियन हमें मिलता है और इसे हम सुचक की तरह उपयोग करते हैं लि बहुत सारे प्राकरतिक पदार जैसे लाल पत्ता गॉबी, हल्दी, हाइड्रेंजिया, पैटूनिया, जेरानियम, जैसे कई फूलों की रंगीन, पक्खुडिया, किसी विलियन में आमले हम शारक की उपस्थिती को सूचित करती हैं, तो ये सभी जो फ्लार हैं, ये जो है एक साथ डिसकस करेंगे, नेक्स्ट 2.1 आमले हम शारक के रासाइनी गुण धर्म समझना, उसके लिए हमें क्रिया क्लाब करेंगे कि किस प्रकार हम आमले हम शारक के रासाइनी गुणों को समझ सकते हैं, नेक्स्ट क्रिया क्लाब 2.1 गिवन है, विज्ञान के प्रियोग शाल उनके formula से हम रासायनिक जो समीकरन है उनको लिखेंगे, तो formula आपके लिए काफी important है, इनको साथ साथ आपको learn करना होगा. Next, calcium hydroxide को formula क्या है? CAHO2, potassium hydroxide, KOH, magnesium hydroxide, MgOH2 and ammonium hydroxide, NH4OH. इनके नमूने हमें कत्र करने है, उपर देगे प्रतेक विलियन की एक बूंद को हमें watch glass पर रखना है, फिर उनकी जाच करने है, और जाच के लिए जो सूचक लेने है, वो लाल लिटमस लेना है, नीला लिटमस, फिनॉफ्थलीन और मैथिल ओरेंज. तो आपको देखना है कि किस विलियन के रंग में क्या परिवर्तन आता है, सारनी 2.1 में जो भी प्रेक्शन है हमारे वो हमें फिल करने है, तो इसमें ये सारे क्या है, ये सारे आमल है, ठीके, हाइडरोकलोरिक आमल है, सल्फिरिक आमल, नाइट्रिक आमल, आसिटी कामल, त yerililadmaswilean को इसमें बदल देता है लाल उसका रंग बदल देता है तो यहां पर आप जो है एक ट्रिक और भीरण कर सकते आप बेलन करते हैं इसमें अगर आसा बेलन टो आत्रिक गर ली नीला बदलदेते हैं. नीले के उपर उनका कोई फैक्ट नहीं होता और वो नीला ही रहता है. फिनॉफ्थलीन में देखिए. जो फिनॉफ्थलीन है उसमें क्या होगा? जब हम फिनॉफ्थलीन की कुछ बूदे आमलीब के अंदर डालते हैं तो क्या होगा? वो रंग हीन रहेगा, उसमें कोई color नहीं आएगा. लेकिन जब Phenophthalene की बूंदें शारक के साथ डाली जाती हैं, तो वो क्या हो जाएगे? वो गुलाबी रंग में परिवर्थिते हो जाता है. गुलाबी रंग आपको मिलेगा. नेक्स्ट मैथिल ओरेंज में क्या होगा मैथिल ओरेंज आमल के साथ गुलाबी रंग देता है और शार्क के साथ पीला रंग तो यह टेबल आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है यहां से आपको वनमार्क का क्वेश्चन जो हो पूछा जा सकता है यहां पर एक छोटी सी ट्रिक भी है अगर आप याद करना चाहो तो कुछ बच्चे अगर कन्फ्यूज हो जाते हैं उनके लिए हलकी सी ट्रिक है वो देख लीजिए कि मैथ ही लॉरेंज में देखे यहां से हम इसका मैथ वर्ड उठा लेते हैं ठीकर ना मैथ यानि मैथ जो ह कि लगते हैं कि वुष बच्च्यों गाते हैं बहुत ही डेंजरस लगता है साथ-साथ जो हमारे आमल है जैसे अगर आप हैड्र Eloly कामल की बात करो वह भी कैसे हैं वह भी बहुत डेंजरस है और डेंजरसह यानि हमें उन 써 खत्रा है् खत्रा है तो जो खत्रे का जो निशान है वो कैसा होता है वो रेड होता है लाल इसको आप कह सकते हो लाल गुलाबी ठीक है ना तो इस तरह है आप लर्ण कर सकते हो कि जो आमल है वो मैथिल औरेंज के साथ कैसा रंग देगा वो गुलाबी जो है रंग देगा तो इसको आप लर्ण कर सकते हूँ और Phenophylline शार्क के साथ गुलावी रंग देता है ठीक तो यहां से आप लर्ण कर सकते हूँ रंग में परिवर्तन के द्वारा यह है सूचक हमें बताते हैं कि कोई पदार्थ अमल है या शार्क है कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंद अमल है या शार्क है माध्य में बदल जाती है तो उनको क्या कहेंगे उनको हम कहते हैं गंदिय सूचक के कहते हैं यहाँ पर हम एक्जामपल लेंगे कि किस किस को हम गंदिय सूचक कह सकते हैं उसके लिए हम क्रिया क्लाप 2.2 करेंगे बारी कटी हुई प्याज आमने लेनी हैं और स्वच कपड़े के टुकड़े को एक प्लास्टिक के फैले में लीजिए फैले को कस कर बान दीजिए और पूरी रात उसको फ्रिज में रखे रहने देना है यानि इससे क्या होगा कपड़े के अंदर प्याज की स्मेल हो जाए हैं और दूसरे सतय पर तनू sodium hydroxide valium की कुछ मूदे डालनी है अब यहां पर जो वर्ड हमारा आ रहा है तनू इसका क्या मतलब है इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं तो देखिए आमले जो है वो उनको हम सांदरता के आधार पर दो प्रकार से हम उनको डिवाइड कर सकते ह हैं सांद्र और तनू यानि जब आमल बिल्कुल प्यार है यानि उसकी सांद्रता बहुत अधिक है 99.9 हम कह सकते हैं कि उसकी सांद्रता है उसमें कोई मिलावट नहीं है शुद्ध है एक तरह से ठीक है तो उसको हम क्या कहेंगे सांद्र आमल कहेंगे लेकिन जब इस सांद प्लस क्या होगा, water होगा, acid होगा, तो उसके अंदर क्या डाल गया, उसके साथ हमने water को add कर दिया, तो वो क्या बन जाएगा, वो तनू बन जाएगा, दोनों टुकडो को चल से दोकर उनकी गंद की आपको जाच करनी है, आपको यहाँ पर अपने प्रेक्षनों को लिखना है और थोड़ा सा आपने क्या लेना है, तनू वैनिला और लॉंग का तेल, पहले हमने क्या लिया था, प्यास लिया है, उसके बाद हमने वैनिला है, लॉंग का तेल लिया है, इनकी गंद भी हमें जाच करनी है, इनकी गंद हमें कपड़े पर ना करके परखनली में लेना है, तनू HCL और दूसरी में तनू NEOH लेना है, दोनों में जो वैनिला एसेंस है, उसकी कुछ बूदे डाल कर उसे हिलाना है, उसकी गंद की पुनहें जाच करनी है, यदि गंद में कोई बदलाव है तो उसको आप लिख लीजिए, इस प्रकार तनू हाइडरोख्लोरिक आमल एम तनू NEOH के साथ लॉंग के तेल की गंद में आये परिवर्तन की जाच का प्रेक्शन भी आपको दर्ज करना है, तो इस एक्टिविटी से जब आप इसका निसकर्स निकालोगे, तो आप ये देखोगे, कि जब आप NEOH के साथ लॉंग का तेल है, या वैनिला है, या प्या गंदिये सूचक हैं, वो गंदिये सूचक बेस, यानि शार्क के साथ मिलकर गंद में परिवर्तन करते हैं, तो ये भी एक तरह से सूचक की तरह ही हम प्रियोग कर सकते हैं, इसलिए इनको हम गंदिये सूचक कहते हैं, आपके प्रेक्शन के अधार पर वैनिला, प्याज, से किसी की सुचक्ष की तरह उप्यों किया सकता है dudane तो इसमें तीनोOkay सूचक से की तरह इस्तेमाल क्या सकता है अन्हीं कुन दर्मों को समझने के situation 받고 करते हैं तो यह topic हम नेक्स वीडियों में करेंगे यहाँ पर एक बाफिय से हम इसको recall कर लेते हैं, देखे हमने क्या पढ़ा है यहाँ पर हमने पढ़ा कि सूचक जो है वो कितनी प्रकार के हो सकते हैं, सूचक तीन प्रकार के होंगे, सबसे पहला कौन सा होगा, प्राकर्तिक सूचक होगा, जिसमें आप example ले सकते हो, लटमस क हल्दी है, हाइडरिंजिया के फ्लावर है, चाइनरोस फ्लावर हैं, उनको भी हम सूचक की तरह इस्तेमाल करते हैं, दूसरा जो इसका प्रकार होगा, वो क्या होगा, मानो निर्मित यानि संसलेशित हम किसको कहेंगे, जिसमें आप example फिनॉफ्थलीन और मैथिल औरेज का ले सकते हो, मैथिल औरेंज अमल के साथ गुलाबी रंग देता है, और शार के साथ पीला रंग देता है, नेक्स्ट अगर हम बात करें, तो थार्ट टाइप है, गंदिय सूचक, गंदिय सूचक कौन से होगे, जयानि जिनकी गंद बदल जाएगी, किसी भी माध्यम में उन आप कमेंट करके पूछ सकते हो, और जो भी इसके कोश्चन से हैं, उनको हम एक साथ स्टड़ी करेंगे, तो आपको वीडियो अच्छी लगी, और थैंक्स फॉर वाचिंग